तो देखिए आपने किस तरीके से एक महिला आरोप लगा रही है और ये महिला भारतीय जनता पार्टी की कार्यकर्ता बताई जा रही है और बताया जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी की ये महिला कार्यकर्ता अपने ही पार्टी के जिलाध्यक्ष पर आरोप लगा रही है कि उसने धोखा दिया है। दरअसल आपको बता दें कि पूरा मामला महाराष्ट्र का है। महाराष्ट्र के सोलापुर जिले के अंतर्गत आने वाले भारतीय जनता पार्टी के जिला अध्यक्ष आपको बता दें कि जिनका नाम श्रीकांत देशमुख है, उनका एक वीडियो सोशल मीडिया पर इस वक्त काफ़ी तेज़ी से वायरल हो रहा है और इस वीडियो को आरजेडी राजद जैसे कई राजनीतिक दलों ने भी इसे शेयर किया है। बताया जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी की महिला कार्यकर्ता और जिलाध्यक्ष के बीच जो मामला था, संबंध थे, उसी को लेकर ये वीडियो बताया जा रहा है, जिसमें महिला ने खुद वीडियो बनाकर वायरल किया है। महिला का दावा है कि श्रीकांत देशमुख की अपनी पत्नी होने के बावजूद भी उनका उनके साथ संबंध था और आपको बता दें कि उन्होंने इस वजह से उनको धोखा दिया है। और इसी बीच आपको बता दें कि आकर जो है कैमरा छीन लिया जाता है। ये वीडियो वायरल होने के बाद श्रीकांत देशमुख पर काफ़ी ज़्यादा दबाव बढ़ा और दबाव बढ़ने के बाद आपको बता दें कि उन्होंने प्रदेश अध्यक्ष को अपना इस्तीफा सौंप दिया है। हालांकि उसके पीछे उन्होंने कोई भी वजह नहीं बताई, लेकिन ज़्यादातर जानकार यही कह रहे हैं कि वीडियो वायरल होने के बाद जो छवि है वो पार्टी की धूमिल हो रही थी और उसी के चलते उन्हें इस्तीफा दे दिया। वहीं आपको बता दें कि श्रीकांत देशमुख की तरफ से भी एक मामला दर्ज करवाए जाने की खबर सामने आ रही है कि श्रीकांत देशमुख ने एक महिला के ऊपर आपको बता दें कि हनी ट्रैप करने का मामला दर्ज करवाया है। इस वीडियो में आपको बता दें कि महिला ने खुद वीडियो वायरल किया है और वे ये जो वीडियो है वो बेडरूम में ही खुद बनाती दिख रही है, जिसमें आपको बता दें कि श्रीकांत देशमुख जो है बनियान में पहने हुए दिखाई दे रहे हैं। महिला श्रीकांत देशमुख की तरफ इशारा करते हुए गंभीर आरोप लगाती है। वह कहती है कि इसने मुझे फंसाया है, ये श्रीकांत देशमुख है जिनका अपनी पत्नी के बाद मेरे साथ भी संबंध है। इसके बाद श्रीकांत देशमुख आपको बता दें कि महिला से कैमरा छीन लेते हैं। इस वीडियो को राजद महाराष्ट्र के Twitter अकाउंट पर भी शेयर किया गया है। आपको बता दें कि उन्होंने लिखा है कि भारतीय जनता पार्टी में कार्यकर्ता महिलाओं भी भाजपाई राक्षसों से शिकार हो रही है। दरअसल आपको बता दें कि वीडियो वायरल होने के बाद बीजेपी नेता की करतूत सामने आई है। मिलेंगे इस वीडियो अपडेटों के साथ, अब तक आप चले थे विदा। लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए।